Subscribe नहीं करोगे तो मुझसे कैसे मिलोगे? Hi everyone, welcome back my YouTube channel Vineeta Maurya अपनी रसोई। आज मैं आपके साथ सर्दियों के मौसम में खाई जाने वाली पूर्वी U.P की बहुत ही फेमस और पॉपुलर हरी मटर से बनने वाले निमोना की रेसिपी को शेयर करने वाली हूँ। रेसिपी शुरू करने से पहले दोस्तों, मेरा आप सभी से निवेदन है, अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हों तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत पाने के लिए बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा। तो आइए देखते हैं हरी मटर से बनने वाले इस निमोना को आज हम कैसे बनाएंगे। हरी मटर का निमोना बनाने के लिए हमने यहाँ पर हाफ के जी हरी मटर ले रखी है, दो बारी कटी हरी मिर्च टेस्ट के अकॉर्डिंग, अदरक के कुछ टुकड़े ले रखे हैं, लहसुन की कलियां और बारीक कटा हुआ हरा धनिया ले रखा है। इन सारी चीज़ों को हम चटनी की तरह महीन पीस लेंगे। मटर को हम महीन नहीं पीसेंगे, इसे हम दरदरा पीसेंगे। अगर आपके पास सिलबट्टा हो तो आप मटर को सिलबट्टे पर ही पीसिएगा, इससे इसका टेक्सचर बहुत बढ़िया आता है। और ये हमने सारी चीज़ों को पीस करके तैयार कर लिया है। हमने यहाँ पर दो आलू को इस तरह से छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अब हम निमोना बनाना शुरू करेंगे। निमोना बनाने के लिए हमने यहाँ पर लोहे की कढ़ाई का इस्तेमाल किया है। पारंपरिक तरीके से निमोना लोहे की कढ़ाई में ही बनाया जाता है। अगर आपके पास लोहे की कढ़ाई नहीं है तो आप इसे नॉर्मल कढ़ाई में भी बना सकते हैं। हम इसमें सरसों का तेल डाल देंगे। पारंपरिक तरीके से निमोना सरसों के तेल में ही बनाया जाता है, बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। तीन बड़ी डाल देंगे। बड़ी डालने से बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। अगर आपके पास बड़ी नहीं है तो आप इसे जीरे से भी छौंका दे सकते हैं। बड़ी की रेसिपी आप हमारे चैनल पे देख सकते हैं, लिंक हमने दे दिया है वीडियो के लास्ट में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। बड़ी को हम हाथों से क्रश करके तभी डालेंगे, मिला देंगे। अब इसमें हम ऐड कर देंगे कटा हुआ आलू। आलू डालने के बाद इसे भी हम मिला देंगे। आप चाहें तो आलू को यहाँ पर स्किप भी कर सकते हैं, पर ट्रेडिशनल तरीके से निमोने में आलू ज़रूर पड़ता है। अगर आप नहीं पसंद करते हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे पिसी हुई मटर को। कोशिश करिएगा कि मटर को आप सिलबट्टे पर ही पीसिएगा। ट्रेडिशनल तरीके से मटर को सिलबट्टे पर ही पीस करके निमोने को बनाया जाता है। इसे भी हम आलू के साथ में अच्छे से मिला लेंगे चलाते हुए। मटर ऐड करने के बाद इसे हम आलू के साथ में अच्छे से भून लेंगे। मीडियम टू लो फ्लेम पर कंटिन्यू चलाते हुए। हम इसको जितना अच्छे से भूनेंगे हमारा निमोना उतना ही स्वादिष्ट बनेगा। हमें इसे भूनते हुए लगभग पाँच मिनट हो गया है और इसका पानी भी सारा सूख गया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे पिसे हुए धनिया के मसाले को।
हम जब इस तरह से मसाले को पीस करके डालते हैं तो निमोने में बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। अब हम इसमें मसाले को ऐड कर देंगे। हम इसमें अलग से ज़्यादा मसालों का इस्तेमाल नहीं करेंगे। अब इसे भी हम चलाते हुए अच्छे से मिला देंगे। धनिया के पीसे हुए मसाले को ऐड करने के बाद हमने इसे अच्छे से भून लिया है और इसका सारा पानी सूख गया है। वन टीस्पून हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे। वन टीस्पून जाएगा इसमें स्वादानुसार नमक। हम इसमें और किसी मसाले का इस्तेमाल नहीं करेंगे क्योंकि हमने जो इसमें बड़ी का इस्तेमाल किया था शुरू में, उसमें भी काफ़ी मसाले पड़े हुए हैं और साथ ही में हमने इसमें धनिया, हरी मिर्च और अदरक और लहसुन को पीस कर डाला है, तो हमें इसमें किसी एक्स्ट्रा मसाले का इस्तेमाल करने की अब आवश्यकता नहीं है। हम इसे धीमी आंच में अच्छे से भून लेंगे। इस समय सर्दियों का मौसम है तो आप इसे ज़रूर बनाकर खाइएगा। मार्केट में बहुत सारी हरी मटर भी आने लगी है। इस निमोना की रेसिपी को घर में ट्राई कीजिएगा और साथ ही इसकी फ़ोटो आप मेरे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज पर शेयर कर सकते हैं। लिंक हमने दे दिया है वीडियो के लास्ट में, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। हमने सारी चीज़ों को अच्छे से भून लिया है। हमें इसे और अच्छे से भूनना है जब तक इसमें से अच्छी सी खुशबू नहीं आने लगती है। हमने निमोने को अच्छे से भून लिया है, इसका कलर एकदम चेंज हो गया है। इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करने के बाद इसे अच्छे से मिला देंगे। पानी की क्वांटिटी को अपने अनुसार आप घटा बढ़ा सकते हैं, जैसा पतला और गाढ़ा निमोना आप चाहते हो। अभी इसमें हम थोड़ा पानी और ऐड करेंगे। हमने इसमें टोटल तीन ग्लास पानी का इस्तेमाल किया है। इसे हम अच्छे से मिला देंगे चलाते हुए। हमने निमोना और पानी को साथ में मिला लिया है। अब इसे हम ढक कर रख देंगे लो फ्लेम पर कुक होने के लिए। हम इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर ही कुक करेंगे, हाई फ्लेम पर नहीं कुक करेंगे। अब इसे हम ढक कर रख देते हैं। इसे हम पूरी तरह से नहीं ढकेंगे, नहीं तो ये उबल के बाहर आ सकता है। हमने निमोना को इस पतीले में ट्रांसफ़र कर लिया है। कढ़ाई छोटी थी तो निमोना उबल के बाहर आ रहा था, इसलिए हमने इसे भगोने में ट्रांसफ़र कर लिया है। हम इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर कुक करेंगे। अब इसे हम ढककर रख देते हैं लो फ्लेम पर कुक होने के लिए पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट के बाद इसे हम चेक करेंगे। पाँच मिनट हो गया है, ढक्कन को हटाकर हम चेक कर लेंगे। और ये देखिए निमोना हमारा पक के तैयार हो गया है। निमोना काफ़ी गाढ़ा भी हो गया है। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे और निमोने को हम हल्का सा ठंडा कर लेंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तो और भी गाढ़ा हो जाएगा। और ये देखिए पाँच मिनट हो गया है, निमोना हमारा हल्का सा ठंडा हो गया है और गाढ़ा भी हो गया है। अब इसे हम सर्व कर लेंगे। हरी मटर का बहुत ही टेस्टी और हेल्दी निमोना बन के तैयार है खाने के लिए। आप इसे प्लेन रोटी और प्लेन राइस के साथ में खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसे गर्मा गर्म चावल के साथ में खाएंगे तो ये बहुत ही टेस्टी लगेगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ढेर सारा लाइक दीजिएगा, शेयर कीजिएगा और साथ ही कमेंट करके मुझे ये भी बताइएगा कि आगे आप कौन सी नई रेसिपी देखना चाहेंगे।
और अपने एक्सपीरियंस नीचे हमारे कमेंट सेक्शन में शेयर करें। मैं फिर से मिलती हूँ इसी तरह से अपनी नई वीडियो के साथ। Thank you, bye bye.